Hello everyone, welcome to VIP Eduserv. आप सभी का स्वागत है जहां मिलते हैं आपको एग्जाम रेलेवेंट कंटेंट। समय कम होने के कारण क्लासेस कल नहीं हो पाई थी, लेकिन आज मैं फिर से यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ। और इससे पहले मैंने कैसलेट डीआई मैंने सॉल्व किया था फर्स्ट डे, जो कि प्रीवियस क्वेश्चन पूछे गए थे, जो कि SBI PO 2022 exam को टारगेट करके यहाँ पे किया जा रहा है। और आप सभी जानते हैं कि सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से, सॉरी अक्टूबर नहीं दिसंबर से एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं। SBI PO की एडमिट कार्ड भी ऑलरेडी आ चुके हैं और आप लोगों की प्रिपरेशन चल रही होगी बहुत अच्छे से। कंप्लीट क्वांट प्रिपरेशन यहाँ मिलेगी आपको, हर एक टॉपिक के एक से एक अच्छे क्वेश्चंस जो कि बिल्कुल एग्ज़ाम रेलेवेंट होंगे वो मैं यहाँ पे करवाऊँगा आपको। और मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करवाऊंगा जो कि हल्के से ऊपर लेवल के भी होंगे, क्योंकि मुझे नहीं पता, आपको भी नहीं पता कि SBI PO के प्रीलिम्स एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं, क्वेश्चन का लेवल कितना ऊपर जाने वाला है। लेकिन हाँ, बहुत ऊपर नहीं जाएंगे, नीचे तो रहेंगे ही नहीं। बिल्कुल एक मॉडरेट से लेकर के जो आप कहते हैं ना एग्जाम रिलेवेंट क्वेश्चन, वही आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज सेकेंड डे है इसका, तो आज मैंने लिया आप लोगों के लिए यहाँ पे top 50 arithmetic questions, previous year question 2017 से लेकर 2021 तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे यहाँ पे सॉल्व करेंगे। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी मजा आने वाला है। और ये आप कह सकते हैं ये सेकंड क्लास है SBI PO की। फर्स्ट क्लास में कैसलेट ये आई थी, तो हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे बिल्कुल जो कि प्रीवियस क्वेश्चन पूछे गए हैं। इससे पहले कंप्लीट कर लेते हैं हम लोग अर्थमेटिक क्वेश्चंस, फिर D I and all D S जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, उसके बाद हम फिर सॉल्व करेंगे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। तो रेडी हैं तो बताएं फटाफट से। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें और वीडियो को लाइक करें। और मेरे बारे में चाहते हैं जानना तो जान सकते हैं, मेरे कुछ स्कोर यहाँ पे लिखे हुए हैं पिछले साल के जितने भी एग्जाम्स थे, इसमें एसएससी के इंक्लूडेड नहीं है, और भी एक दो I think IPS clerk के नहीं, किसी के नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं है, बाकी कुछ यहाँ पे हैं आईपीएस पीओ के। तो ये थी कैसलेट डीआई क्लास, इसे आप देख लीजिएगा नहीं देखे हैं तो। और ये वीडियो देखना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको स्ट्रैटेजी लास्ट 15 डेज में कैसे करनी है तैयारी। हालांकि अब तो दिन काफ़ी कम हो गए, लेकिन फिर भी आप यहाँ से बहुत कुछ सीखते हैं तीनों के बारे में, quant reading, English and all, and बाकी जो एग्जाम्स हमारे बचे हुए हैं SBI J mains and interview, वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। And this is also important. बहुत लोगों को लग रहा है कि इसमें सीजीएल है तो सीजीएल के लिए क्वेश्चंस हैं, हाँ हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन आपको यहाँ पे बैंकिंग एग्जाम में भी, SBI PO में भी आपको ऐसे देखने मिलते हैं। इसमें पूरे कंप्लीट मेंस सॉल्यूशन आपको मिल जाएगी। एंड बहुत तरह के क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे सॉल्व किए हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, आप देख के सीख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। ये कुछ प्लेलिस्ट है चैनल पे, इसे आप फॉलो कर सकते हैं। बढ़ते सीधा क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। ये आपके सामने क्वेश्चन 1, आपको करना क्या है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है, आंसर बताने चैट बॉक्स में लिख करके, ठीक है। और ये ग्रुप है टेलीग्राम का, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें फटाफट से, क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करें, आंसर बताएं मुझे।
और मैं भी यहाँ पे सॉल्व करूँगा काफ़ी तेज़ी के साथ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। टाइम थोड़ा सा कम होने के कारण क्लासेस आपको नहीं मिल पाई थी और आज भी टाइम नहीं है मेरे पास, लेकिन फिर भी I am trying my best. देखते हैं यहाँ पे करते हैं सॉल्व। पहला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे, सॉल्व करें। यहाँ पे क्या लिखा गया था, perimeter of triangle is equal to the perimeter of rectangle. ठीक है, एक ट्रायंगल है जिसका पेरीमीटर किसके बराबर है, रेक्टेंगल के पेरीमीटर के बराबर है। ठीक है, और फिर कह रहा है क्या, length of rectangle is 75% of side of square. Okay, एक स्क्वायर भी यहाँ पे है, इसका 75% मान लेते हैं, इसका साइड का स्क्वायर का साइड 4a है, तो रेक्टेंगल साइड कितना हो जाएगा, रेक्टेंगल का लेंथ हो जाएगा सिंपल ये 3a हो जाएगा। और यहाँ पे दिया ratio of length और लेंथ और ब्रेथ ऑफ ट्रायंगल ये थ्री टू, यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ का रेशियो दिया अगर ये 3a है ये कितना हो जाएगा, ये सिंपल 2a हो जाएगा। ये difference between the perimeter of square and that of rectangle is 36, इसका पेरीमीटर कितना आएगा 16 है, 4 टाइम्स कर दिए, इसका कितना आ जाएगा 3 2 5 2 10, a equal to thirty six यहाँ पे दिया गया, 6 बराबर कितना हो गया six a equal to thirty six, यानी कि ए इक्वल टू 6 मेरे पास आ गया। पूछा क्या गया हमसे, पूछा गया है फाइंड पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल। कुछ नहीं करना, जो रेक्टेंगल का पेरीमीटर था वही ट्रायंगल का है, कितना था इसका टेन ए था, टेन सिक्स या सिक्सटी, ये होगा इस ट्रायंगल का perimeter. Option number A is the correct answer. बताइए कैसा लगा क्वेश्चन, समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आएगा कोई भी क्वेश्चन ऐसा समझ में नहीं आया, सिंपल आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर लिखे, अपनी समस्या लिखें, I will reply. ठीक है, हाँ कई बार होता है समय लगता है कमेंट मैं देख नहीं पाता, टाइम कम होने के कारण, लेकिन हाँ फिर भी मैं आपके डाउट्स क्लियर कर देता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, समझ में आया है तो लाइक करें। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन टू की तरफ। ये रहा क्वेश्चन टू, सॉल्व करें, बिल्कुल स्पीड में रहना है। और एक और चीज़ बता दूँ आपको, बहुत लोग कई दिनों से मुझे मैसेज मिल रहे हैं कि आ, कुछ चीज़ें प्रॉब्लम हो रही है जब से I P S P O का एग्जाम हुआ है ना, मेंस एग्जाम, उसके बाद से मतलब हम अप्रोच लेते हैं क्वेश्चंस की, आ, मतलब कुछ तो बता रहे थे कि हम किस तरीके से अप्रोच करें क्वेश्चन को जो भी हमारे प्रीलिम्स में आते हैं, मेंस में आते हैं। उनका कहना था कि कुछ लोगों का कि प्रीलिम्स के जो क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी आसानी से हो जाते हैं, इसके लिए हमें हम सीख सीख रखे हैं रेशियो मेथड, मैक्सिमम क्वेश्चन वही लगाया करते हैं, और फिर मेंस एग्जाम में जब जाते हैं तो वहाँ पर रेशियो मेथड काम नहीं करता, तो क्या हम मैं प्रीलिम्स के लिए तैयारी अलग तरीके से करें, मेंस के अलग से पढ़ें। देखिए ऐसा सिंपल सा मेरा मानना ये है, ऐसा कुछ नहीं है। जो चीज़ें हैं आपको बेसिक जो अर्थमेटिक आने चाहिए, डीआई के जो लॉजिक होते हैं वो समझ आने चाहिए, बाकी तो सिर्फ कैलकुलेशन ही है। तो मेरा सिंपल इतना कहना है कि आप लोग हमेशा एक चीज़ों को एक तरीके को फोकस करें, एक तरीके से क्वेश्चन करने की कोशिश करें। वो क्या होता है, सिंपल जो बेसिक तरीका होता है किसी को सॉल्व करने का, ना कि रेशियो मेथड या फिर कोई भी ट्रिक्स एंड हैक्स, वो सब पे बिल्कुल नहीं जाए। सिंपल तरीका अपनाएं, एक तरीका लें, उसी से आप हर तरह क्वेश्चन कर सकते हैं।
ऐसा नहीं है कि प्रीलिम्स में आपको तरीका ये लगाना है, मेंस में ये लगाना है, नहीं, आप हमेशा बेसिक चीज़ों को से प्रैक्टिस करें, उस तरीके से करें। हाँ, आपको करना क्या है, कैलकुलेशन फास्ट करना है। कुछ स्टेप ऐसे होते हैं जो कि हम लोग ओरली कर सकते हैं, या फिर कुछ स्टेप हमारे ऐसे हैं जिसको हम लोग जंप कर सकते हैं। उन चीज़ों को आप फास्ट करें जिससे आपके क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो पाएंगे। और कॉन्सेप्ट क्या होगा, हर हमेशा मेरा जब हम छोटे क्वेश्चन सॉल्व भी कर रहे होंगे या बड़े को सॉल्व कर रहे होंगे तभी भी मेरा कॉन्सेप्ट जो होगा हमेशा मेंटेन रहेगा। मतलब इन अदर वर्ड हम ये कह सकते हैं कि हमारा कॉन्सेप्ट जो है किसी भी टॉपिक का वो बार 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 रिवाइज होता रहेगा जब भी हम उस टॉपिक क्वेश्चन कहीं भी सॉल्व करेंगे। इससे हमारा टॉपिक जो है हमेशा क्लियर रहेगा। मेंस एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वहाँ पे क्या होगा, थोड़ा डीप कॉन्सेप्ट यूज़ करना पड़ता है, मतलब उन चीज़ों और क्लैरिटी यूज़ करना पड़ता है, वहाँ पे प्लस माइनस का भी दिक्कत होता है, तो वहाँ पे हम लोग और आराम से कर पाएंगे, वहाँ पे दिक्कत हमें नहीं होगी। तो अलग अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जो चीज़ें हैं एक्स्ट्रा, जैसे जो भी चीज़ें होती हैं उसे आप बस कर लें आराम से, ठीक है। क्लियर हो गया बात। सॉल्व करते हैं question two। A container contains a mixture of milk and water in which water is 24%। यहाँ पे मिल्क है, वाटर है, इसमें water 24, sorry milk and water, water water 24% है, ये कितना हो जाएगा, 76% हो जाएगा, ठीक है। 50% mixture taken out in which water is 78 litre less. इसमें फिफ्टी निकाले कितना निकलेगा, ये सीधे से आधा हो जाएगा इसका, थर्टी एट एक्स ये हो जाएगा, ये ट्वेल्व एक्स हो जाएगा। और कह रहे हैं इसमें वाटर जो सेवेंटी एट लीटर लेस है, यानी कि सिंपल दोनों को माइनस करके कितना सेवेंटी एट आना चाहिए, ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स से होता है सिंपल ये थ्री टाइम्स, यानी कि एक्स कितना आ गया, एक्स मेरे पास थ्री आ गया। पूछा क्या find the remaining quantity of mixture, बचा कितना था इसमें mixture quantity of milk, milk कितना बचा था, सीधे बात आधा निकल आधा बचेगा, यानी यही बचा हुआ मेरे पास है। थर्टी इन थ्री कितना होता है, one one fourteen, option number E answer. समझ में आ रहा? जब भी आप वीडियो देखा करें किसी भी टीचर की तो हमेशा फोकस इस बात पे करें कि सॉल्व क्वेश्चन को कैसे किया जाए। हो सकता है आपके अप्रोच ज़्यादा अच्छे हों, तरीका आपका ज़रा अच्छा हो, आप उस पर बने रहें। कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि हम बहुत लंबे तरीके से कर रहे होते हैं, लेकिन हमारे सामने वाले जो भी कर रहे हैं क्वेश्चन, उस तरीके उसमें वहाँ पे कुछ तरीका ऐसा लगाया जाता है जो कि थोड़ा सा सॉल्ट होता है, या फिर हम सिंपल कुछ चीज़ों को स्किप कर देते हैं आराम से, जिसका हमें कोई मतलब ही नहीं। अब सिंपल देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखा गया क्या, फिफ्टी परसेंट इसमें से निकाला गया, ठीक है। तो यहाँ पे थर्टी एट मैंने लिखा यहाँ पे। अब फिर बोला गया क्या, रिमेनिंग क्वांटिटी ऑफ मिल्क। अब क्या करेंगे, अब फिर से सेवेंटी सिक्स में थर्टी एट माइनस करेंगे, फिर से क्या हमें थर्टी एट ही मिलेगा ना। ये काम कई लोग करते हैं जिस कारण टाइम ज़्यादा लगता है। जब बोली बोला गया आपको फिफ्टी परसेंट निकाल लिया गया, बचेगा क्या, फिफ्टी परसेंट ही बचेगा। इसका मतलब जो आपको दिख रहा है वही है।
आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वीडियो को लाइक कीजिएगा। Next question is here, ratio of speed of boat in still water to the speed of current is ten is to one. Okay, यहाँ पे क्या रहा, किसी का दिया गया स्पीड ऑफ बोट, ठीक है, इन स्टिल वाटर, ये बोट का है और ये पानी का है, वाटर का, करंट का, स्ट्रीम का, whatever. Ratio of time taken by the boat to cover D kilometre down stream to time taken, हाँ सीधी सी बात यहाँ पे करा, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। डी किलोमीटर ये ट्रैवल करता है कैसे, डाउन स्ट्रीम में, तो कितना हो जाएगा दस एक ग्यारह, एक्स वैक्स जो लेना सकते हैं आराम से। और इसका रेशियो दिया गया है डी माइनस फोर्टी फाइव, इसका रेशियो दिया गया है डी माइनस फोर्टी फाइव डिस्टेंस जब ये कवर करता है अप स्ट्रीम में तो कितना आ जाएगा, दस में से एक, नौ एक्स। इसका रेशियो यहाँ पे है थ्री इस टू टू, ठीक है, एक्स से एक्स हो गया कैंसल, ये गया ऊपर, ये हो गया simple nine D equal to eleven into D minus forty five equal to three by two, three से हो गया ये थ्री टाइम, थ्री टू जा six D equal to eleven D minus eleven into forty five, कितना आ जाएगा ये सिक्स फाइव फाइव से नाइन टाइम नाइन अलेवन जा नाइन्टी नाइन, ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया? डी कितना आ गया eleven into forty five by कितना था सिक्स, सॉरी फाइव था, तो फाइव से नाइन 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 नाइन, ये कितना है नाइन्टी नाइन किलोमीटर आ गया। देखा आपने, अभी मैं यहाँ पे इसे करके रुकने लगा, करके लिखने लगा, तो बीच में मैं भूल गया, टाइम लग गया, और जब जैसे मैंने डायरेक्ट किया काफ़ी तेज़ी से हुआ, आंसर भी मैं सही से आ गया। तो ये होता है कमाल जब आप चीज़ों को ओरली करते हैं। अब ऐसा नहीं मैं नहीं कहता हमेशा आप पूरे पूरे क्वेश्चन ओरली करें, नहीं, जहाँ जहाँ जो तब लगती है कि हम ये भूल जाएंगे, ये हमें रिकॉल करने में दिक्कत होगी, उससे आप लिख लें। अब मन में करने के चक्कर में क्या कर रहे हैं आप, चीज़ें लिख नहीं रहे हैं, फिर उन चीज़ों को भूल जा रहे हैं, फिर से दोबारा कर रहे हैं। इससे बेटर है कि थोड़ा बहुत लिखते रहें हमेशा, हाथ में पेन है, बाकी काम ओरली करते रहें, टाइम सेव करते रहें। Okay, next question is here, solve करें। A person purchased two article at the same price and on a selling price of first article he makes a profit 12%. Selling price of second article is rupees 90 more than selling price of first article. Find the cost price of one article. देखो यहाँ सिंपल क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो पर्सन है, सॉरी एक पर्सन है जो कि दो आर्टिकल परचेज किया, कुछ भी हो सकता है, आर्टिकल ए आर्टिकल बी कुछ भी, लेट्स से ये आर्टिकल ए है ये आर्टिकल बी है, परचेज किया सेम प्राइस पे, मतलब अगर ये भी परचेज किया है ए को, इसका सीपी अगर हंड्रेड एक्स है, इसका भी कितना होगा, इसका भी हंड्रेड एक्स होगा, ठीक है।
On sale the first article, जब वो फर्स्ट आर्टिकल को सेल किया इसको 12% का होता है प्रॉफिट। इसका मतलब यहाँ पे एसपी कितना आ जाएगा, सिंपल एक सौ बारह एक्स आ जाएगा। सेकंड आर्टिकल के बारे में कह रहा है selling price second article is 90 more than selling price of first article. पहले आर्टिकल सेलिंग प्राइस जो है यानी कि ये इससे 90 ज़्यादा है, ये किसका सेलिंग प्राइस, सेकंड आर्टिकल का, आर्टिकल बी का। ये कितना हो जाएगा, hundred twelve x plus ninety. All all okay. आगे पढ़ें, the selling price, the find the cost price of one article if his overall profit is 15%। अगर देखा जाए पूरा जो प्रॉफिट हो रहा है इस पूरे ट्रांजैक्शन में जो प्रॉफिट हुआ वो कितना है, 15% का है। यहाँ पे 100 है, यहाँ पे 200, सॉरी 100 प्लस 100 200, 200 का 15% कितना होगा, 30 होगा, यानी कि 230 रुपये यहाँ पे 230 एक्स जो है एक्चुअल सेलिंग प्राइस है। यानी कि इन दोनों को अगर हम सिंपल ऐड कर दें मेरे पास कितना आ जाएगा, 230 एक्स आ जाएगा। 112 112 224 में से माइनस करेंगे कितना आएगा, 6 आएगा। एक्स का कितना आ गया, 15 6 90 होता है, 15 आ गया। पूछा क्या है, cost price of one article, simple 1500 हो जाएगा आंसर। आया समझ में? अब इस क्वेश्चन को ओरली भी आराम से करते हैं। सिंपल देखा आपको हंड्रेड हंड्रेड लेते हैं आराम से, मन में करते हैं 112 112 और इधर कितना है 200 था तो कितना हो गया 230 हो गया, 6 आया 15, 1500 आंसर। ठीक है, आयो बात समझ में? समझ में आया है तो बताएं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, सॉल्व करें फटाफट। Four year hence sum of the age of, देखिए सारे क्वेश्चन काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, SBI PO में पूछे गए क्वेश्चन है, इसलिए आपको ये सोचने की जरूरत नहीं कि एग्जाम रेलेवेंट है कि नहीं है, बिल्कुल रेलेवेंट है आपके, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम मिलेंगे आप देखने को। Four year hence sum of the age of A B A and B will be sixteen year more than the sum of present age of B and C. Okay, four year ago ये हो गया, ये हो गया, सी का निकालना एज, कोई बात नहीं, सिंपल सॉल्व करें। यहाँ पे कह रहा है कि ए और बी का एज, ए बी जो मैं लिखा ना, ये क्या ए का प्रेजेंट एज है, ये बी का प्रेजेंट एज है, will be sixteen year more, ये कब की बात कर रहा, चार साल पहले की बात कर रहा, तो हम इसमें चार चार आठ इसमें ऐड कर देते हैं आराम से। सिक्सटीन ईयर मोर किससे है, बी और सी के प्रेजेंट, जो भी मैंने लिखा है बी सी ए बी कुछ भी, वो सब उस पर्सन के प्रेजेंट एज को मैंने डिनोट किया है। Four year ago sum of the age of A and C is thirty two years, चार साल पहले की बात कर रहा कि ए और सी का जो प्रेजेंट एज था वो बत्तीस साल था, सॉरी not present है, चार साल पहले था, यानी कि अब कितना हो जाएगा, बत्तीस था पहले, चार साल पहले, अब चार चार इसमें आठ जुड़ जाएगा, ये कितना हो जाएगा सिंपल, ये हो जाएगा चालीस, हो जाएगा चालीस। अगर हम देखें यहाँ से, ये तो बी बी सिंपल कैंसिल हो जाएगा, यहाँ सिंपल आ जाएगा A minus C equal to sixteen minus ये आ जाएगा एट। यहाँ से आपके पास दो इक्वेशन आ चुका है, पूछा क्या गया आपसे, सी का निकालने के दोनों को माइनस के टू हाफ कर देंगे, कितना आ जाएगा बत्तीस का सोलह होता है, ऑप्शन नंबर डी।
आया समझ में? सी का पूछा, दोनों इक्वेशन को ऐड कर माइनस कर दिए, forty minus eight thirty two का हाफ कर दिए, सिक्सटीन आ गया, आंसर हो गया। सी पूछा गया था, जो पूछा ना आप पहले देख ले क्या पूछा जा रहा है आपसे। अगर यहाँ पे ए पूछते दोनों को ऐड करते हैं तब हाफ करते हैं, क्लियर है? अगर एल्जेब्रा में दिक्कत है तो अभी मैंने कुछ दिन पहले एल्जेब्रा को सॉल्व किए थे, करीब करीब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन थे, दो घंटे से ऊपर की वीडियो है, उससे आप देख लेंगे। एसएससी एग्जाम में भी काम आएगी, बैंकिंग में जहाँ भी जरूरत पड़ती है, पूरे मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स जब भी पढ़ते रहेंगे आप, कभी पढ़ेंगे, एल्जेब्रा के बिना कुछ नहीं होता। जो आप इक्वेशन लिख रहे होते हैं, जो अभी मैंने इक्वेशन लिखा है कैसे बना है, सब एल्जेब्रिक इक्वेशन ही है। तो एल्जेब्रा जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो उसे आप देख लेंगे, आपकी क्लियर हो जाएगी एल्जेब्रा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और वहाँ एक एक और चीज़, वहाँ मैंने एक पेज पे मैंने सारे एंट्री लिखे थे, दो पेज पे शायद, एक हाँ एक पेज में लिखा था, पूरा एंट्री लिखे थे, आप उसे जाकर के स्क्रीनशॉट लेकर के नोट डाउन कर लीजिएगा, उससे रिवाइज कर लीजिए, याद कर लीजिएगा, बहुत काम आते हैं हमारे वो। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्या है, a 175 metre long train P passed a pole in 8.75 second. 175 metre लंबा एक ट्रेन है, एक ट्रेन है जिसका लेंथ, इसका नाम क्या है, पी है, ठीक है, जो क्रॉस करता है किसी पोल को, मतलब किसी पॉइंट ऑब्जेक्ट को पास करता है 8.75 सेकंड में। सिक्स बाई यहाँ से इसका स्पीड आ जाएगा, कितना आया, 175 बाई 8.75, आठ आठ सोलह सत्रह, ये सिंपल हो जाएगा आपका 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, आ गया। ये किसका आया, ये ट्रेन पी का स्पीड आया है, ठीक है, ट्रेन पी का स्पीड आ गया 20 metre per second. Train P passed and another train Q travelling in a direction opposite to P. अच्छा, P के अपोजिट डायरेक्शन में Q ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे 175 इसका लेंथ हो गया P का, Q का लेंथ दिया है क्या, Q का लेंथ, अच्छा यहाँ पे कुछ लिखा आगे पढ़ना पड़ेगा, ये 60 बाय सेवन सेकेंड में क्रॉस कर जाता है। If length of train Q is two two five metre then what is the time taken by Q will pass P if both run in same direction. अच्छा, इस तरह कंडीशन दे रहा। अभी जो फोकस करेंगे इसके ऊपर, ट्रेन P जो है Q को पास करता है अपोजिट डायरेक्शन में, दोनों का ये लेंथ हो गया डिवाइड बाई दोनों का स्पीड, इसका स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है, इसका स्पीड हमें पता नहीं है, इसका स्पीड मानते हैं एस क्यू और के, कोई दिक्कत इसमें नहीं ना। और इसका स्पीड यहाँ पे क्या है ये, हाँ, time, distance by speed equal time sixty by seven second. All right, यहाँ से क्या होगा, यहाँ से मेरे पास एस क्यू निकल के कितना हो जाएगा, ये दो सौ, तीन सौ, चार सौ, four hundred into seven by sixty equal to twenty plus S Q. Solve करेंगे, ये हो जाएगा सिंपल थ्री ट्वेंटी सेवन या वन फोर्टी, ये आ गया। एस क्यू जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, one forty by three minus twenty, sixty forty forty eighty by three. गजब गजब का स्पीड आ गया, स्पीड ऑफ क्यू गजब का आ गया, फोर्टी बाई थ्री आ गया। ऑल राइट, अब पूछा हमसे ट्रेन क्यू और पी जब अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रैवल करेंगे तो कितने समय पास कर जाएंगे। सिंपल इसका लेंथ हो गया सिंपल चार सौ, इसका स्पीड है एटी बाई थ्री, उसका स्पीड है कितना ट्वेंटी, दोनों कर देंगे माइनस, यहीं से टाइम निकल के आ जाएगा। कितना हो जाएगा ये सिक्सटी ट्वेंटी, ये आएगा ऊपर थ्री और नीचे कितना आ जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्सटी सेकेंड, साठ सेकेंड का समय लगेगा, यानी कि एक मिनट में पूरा कहानी खत्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका हो जाएगा। आया बात समझ में? इस तरीके से क्लियर क्रिस्प सॉल्व कैसे करते हैं, टू द पॉइंट, समय को सेव करते हुए। अब इसके इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप फॉर्मूला याद करेंगे। अगर ट्रेन का लेंथ एक का दिया हो, दूसरे का नहीं दिया हो, उसका टाइम दिया हो, पोल क्रॉस कर रहा हो, तो D one into D two by कुछ भी कुछ भी कुछ भी ऐसे कितना याद करेंगे। यही math को याद ही करना होगा, फिर math क्यों पढ़ेंगे, फिर नहीं पढ़ेंगे ना, जी के पढ़ लेंगे, जी एस पढ़ लेंगे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर समझ में आ रहा है तो लाइक कीजिएगा वीडियो को। Next is here, perimeter of a base of a cylinder is 66 centimeter, then find the volume of cylinder if height of cylinder is 0.04 meter. वाह क्या क्वेश्चन है। यहाँ पे कह रहा है कि सिलेंडर का बेस, बेस कैसा होता है, यह सिलेंडर है ना, ये इसका बेस है ना, तो इससे हम हटा देते हैं, हट जाओ, बचा क्या, सर्कल एक तरह का। इसका पेरीमीटर बोल रहा, यानी कि बाउंड्री की बात कर रहा, यानी कि टू पाई आर की बात कर रहा। ये कितना है, सिक्सटी सिक्स है। पाई क्या होता है, बाईस बाईस सात, ये हो जाएगा तीन, रेडियस कितना आ गया ट्वेंटी वन बाई टू आ गया। पूछा निकालने के लिए, वॉल्यूम निकालने के लिए हाइट आपको दिया हुआ है, ध्यान रखना हाइट दिया मीटर में कितना हो जाएगा, सिंपल फोर सेंटीमीटर हो जाएगा, है ना। तो क्या होता है volume, pi r square into h. H क्या है, ये है फोर, ये तो सिंपल कैंसिल ही हो गया, तो फिर दिया क्यों कैंसिल होना तो, है ना। तो यहाँ बहुत ही सारे क्वेश्चन आते हैं हमारे। ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी थ्री का डबल वन ट्वेंटी सिक्स और इसका हाफ अलेवन, सिक्स जा sixty six, one three eight six. Option number B is the correct answer.
अब इसे जितना समय लगेगा मुझे बोल बोल कर लिखने में, उससे पहले मैं कर लेता हूँ। आपकी स्पीड भी ऐसी होनी चाहिए आपको नंबर दिखते मल्टीप्लिकेशन हो जाए, उसे लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और जब आप पेन पेपर कर रहे होंगे तो आप जब भी करेंगे ना, आप लिखेंगे वहाँ पे। इससे अच्छा क्या है कि इन चीज़ों को ओरली करके सीधे आंसर मार्क करें, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्या है, forty man can complete work in, यहाँ पे क्या रहा, फोर्टी मैन है जो कि कंप्लीट कर रहा है किसी वर्क को फोर्टी एट डेज में। और देखिए कई लोगों ने मुझे बोला कि सर क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में लिया कीजिए, और ठीक है, बात सही भी है, लेकिन अल्टीमेटली आपको इंग्लिश पढ़ना होता है, सेक्शन आता है, इतना आपको समझ में आना चाहिए क्वेश्चन क्या क्या रहा है। आज आप क्वेश्चन समझ नहीं पाएंगे मैथ्स मैथ्स में, रीजनिंग में, तो फिर इंग्लिश का पेपर जो होता है इसमें आपके फोर्टी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन आते हैं, एस बी आई में भी ऐसे ही हैं, और फिर डिस्क्रिप्टिव भी होता है, फिर प्रीलिम्स में भी प्रीलिम थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, फिर वो आप सॉल्व कैसे कर पाएंगे। तो एक तरीके से आप यहाँ पे सॉल्व कर रहे होंगे ना, तो इंग्लिश की भी आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, इसका टेंशन ना लें। और सेकंड चीज़, जब भी मैं क्वेश्चन लेता हूँ कोई भी क्वेश्चन, उसे मैं हिंदी में ही एक्सप्लेन करता हूँ, इसलिए मैं हमेशा क्वेश्चन को पढ़ने के बाद उसे एक बार हिंदी में पूरा क्वेश्चन को समझा देता हूँ, ठीक है। हाँ, मुझे आदत नहीं है कि एक चीज़ को बारह बोलने की, तो मैं सिंपल एक बार में पूरे क्वेश्चन को बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे वही दिया गया, फोर्टी मैन जो है, फोर्टी मैन यानी कि चौ फोर्टी आदमी जो है ये किसी काम को फोर्टी एट डेज में कंप्लीट करता है। अब डेज मैन तो आप समझते ही हैं ना, सिक्सटी फोर मैन स्टार्ट किया वर्क करना, वर्क मतलब काम होता है, एक्स दिनों तक काम किया, आफ्टर एक्स डेज क्या हुआ, बत्तीस मैन और यहाँ पे ऐड हो गए, मतलब बत्तीस मैन को इंक्रीज कर दिया गया, बत्तीस मैन और बढ़ा दिए गए। So the remaining work is completed in, जिससे क्या हुआ, रिमेनिंग वर्क जो था बचा हुआ काम वो इतने दिनों में कंप्लीट हो गया। आपसे पूछ रहा एक्स का वैल्यू क्या होगा। सबसे पहले तो एक चीज़ दिख गया हमें, हर जगह मैन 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 ही है, तो यहाँ पे वैसे मैं स्टार्ट कर, यहाँ पे मैं लिखने वाला था कि मैं लिखना नहीं है, क्योंकि मुझे लगा था आगे हो सकता है वुमेन होगा, चिल्ड्रन होगा, तो उसे अब मेंशन की ज़रूरत नहीं है। तो फोर्टी मैन है, ये करते हैं किसी काम को फोर्टी एट डेज में, ये क्या निकल के आया, टोटल वर्क मेरे पास आ गया, किसके बराबर है ये, सिक्सटी फोर मैन स्टार्ट किए थे काम करना, सिक्सटी फोर मैन, एक्स जो लोग काम किया उसके बत्तीस मैन और ऐड हो गए, सिक्सटी फोर बत्तीस कितना होता है, नाइन्टी सिक्स, छियानवे। और अब क्या हुआ, ये sixteen whole two by three days में कंप्लीट हो गया, forty eight to fifty by three days में ये काम कंप्लीट हो गया। पूछा आपसे इस एक्स का वैल्यू क्या होगा, इसे कैंसिल करें, सिक्सटीन से हो जाएगा सिंपल, ये थ्री टाइम, सिक्सटीन से फोर टाइम, सिक्सटीन से सिक्स टाइम, ठीक है, थ्री से टू टाइम, ये हंड्रेड हो गया, वन ट्वेंटी, एक्स कितना आ गया, ट्वेंटी बाई फोर यानी कि five, option number A. Clear, समझ में आया। ये सिंपल हो गया, एक सौ बीस हो गया, ये चार एक्स था, ये सौ आया, सौ इधर गया, बीस हो गया, बीस बाई चार करेंगे, एक्स बराबर आ जाएगा सीधा सीधा पाँच। All clear.
क्लियर ना? सेम आ रहा सभी का आंसर, ठीक है। कोई दिक्कत हो आप बोल सकते हैं, ऐसा नहीं नहीं बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, मुंह से बोल सकते हैं, जोर जोर से बोल सकते हैं, चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। आगे बढ़ें, नेक्स्ट is here. अब ये क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है मुझे, compound interest, simple interest, simple simple ही दिख रहा है, कंपाउंड दिख रहा है, सिंपल इंटरेस्ट ही दिख रहा है। और एग्जाम में भी आपको ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम के ही क्वेश्चन है, सॉल्व करें, कोशिश करें सॉल्व करने की। Fifteen hundred rupees is invested in scheme A at R percent per annum simple interest on the amount fifteen hundred minus x invested. अब यहाँ कर पंद्रह सौ रुपये कोई है जो कि स्कीम ए में लगा है जिसमें आर परसेंट मिलता है सिंपल इंटरेस्ट, और दूसरा दूसरा अमाउंट यहाँ पे दिया गया फिफ्टीन हंड्रेड माइनस एक्स, इसको इन्वेस्ट किया गया दूसरे स्कीम में, स्कीम बी में, जिसमें जो इंटरेस्ट का रेट है वो टू आर परसेंट है सिंपल इंटरेस्ट पे। तो चार साल के बाद इंटरेस्ट जो अर्न किया गया फ्रॉम ए, ए का इसकी ए का जो इंटरेस्ट है वो पच्चीस परसेंट लेस है स्कीम बी के इंटरेस्ट से, ऐसा क्वेश्चन में लिखा। आपको ये पूछ रहा है सीधे एक्स की वैल्यू। कोई ट्रबल नहीं ना? करें सॉल्व फटाफट। देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये है और इसे इन्वेस्ट किया गया आर परसेंट सिंपल इंटरेस्ट पे, तो कम कौन सा है? जैसे अब यहाँ पढ़े ना, आपने यहाँ पढ़ लिया आपने, फिर ए स्कीम जो ये कम है, यानी कि इसे लिखेंगे बाद में, इसे लिखेंगे पहले, ठीक है। तो फिफ्टीन हंड्रेड माइनस, इसको पहले काम कर लेते हैं, फिफ्टीन हंड्रेड माइनस एक्स कितना परसेंट है, टू आर परसेंट है, और टाइम कितना है, टाइम वही है, देखो टाइम दोनों में कॉमन ही है, चार साल ही है, कोई दिक्कत बात नहीं है। और दूसरा कह रहा है ए का कितना है, ए का है पंद्रह सौ रुपये है, ठीक है, और इसका रेट है आर परसेंट, इसका भी टाइम है फोर ईयर ही, ठीक है। और कहा क्या गया है, ये तो ए का है, ध्यान समझना, ये ए का है और ये बी का है। अब ये कह रहा है ए का जो है वो ए is twenty five percent less, ए जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट लेस है, कितना होता है ये थ्री बाई फोर होता है। फोर से फोर तो कैंसिल हो गया, आर से आर परसेंट से परसेंट कैंसिल हो गया, काम से ही खत्म हो गया। बचा क्या यहाँ पे, थ्री से कैंसिल करेंगे सिंपल आ जाएगा फाइव हंड्रेड, और फाइव हंड्रेड करेंगे फोर से टू थाउजेंड आ जाएगा, ये एक्स इधर जाएगा, इधर ये आएगा, ये कितना हो जाएगा सिंपल, इस यहाँ पे टू बचा हुआ है तो आ, तो यही हो जाए कितना, अरे कितना हो गया ये, ये कितना आया था, ये आया था टू थाउजेंड, और ये आ गया सिंपल आपका थ्री थाउजेंड, वन थाउजेंड का हाफ कितना होता है फाइव हंड्रेड, ऑप्शन नंबर ए।
ठीक है, फ्लो आपका बिगड़ना नहीं चाहिए, फ्लो बिगड़ेगा स्पीड कम होगा। जैसे आप रोड पे जब बाइक ड्राइव कर रहे होते हैं, साइकिल ड्राइव कर रहे होते हैं, कुछ भी कार ड्राइव कर रहे होते हैं, अचानक से आपको ब्रेक लगाना पड़ता है। जिस वक्त हम ब्रेक लगाते हैं ना, उस वक्त हमारा एवरेज स्पीड जो बहुत तेज़ी से कम हो जाता है। मतलब अगर हम जा रहे हैं किसी भी ए पॉइंट से बी पॉइंट पर ट्रैवल कर रहे हैं, कंटिन्यूस एक कम स्पीड से भी अगर हम मूव कर, मूव कर रहे हैं बिना ब्रेक लगाए, तो वहाँ पे एवरेज आपको अच्छा मिलेगा। अगर आप बार बार स्पीड आपकी अच्छी है, आप स्पीड जो यहाँ पे चलाया जा रहा है इससे आप काफ़ी अच्छे से यहाँ पे ड्राइव कर रहे हैं, लेकिन बार बार हर दस मिनट पे, हर पाँच मिनट पे आपको ब्रेक लगाना पड़ रहा है, तो फिर वहाँ पे टाइम का लैप्स बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए हमेशा जब भी, भी आप क्वेश्चन सॉल्व किया गया बिल्कुल फ्लो में रहें, फ्लो में रहेंगे ना तो बहुत तेज़ क्वेश्चन सॉल्व होता है। ऑल राइट, आंसर आ गया सभी का, क्लियर है तो बताएं, वीडियो को लाइक करके बताएं, नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये फेसबुक है, फेसबुक क्या है, सब कुछ यहीं पे है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सब कुछ है। और यहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं, कुछ भी डाउट्स जो है पूछ सकते हैं। कई लोग पूछते हैं, आप पूछ सकते हैं। यहाँ पे मैं कभी-कभी एक्टिव रहता हूँ, यहाँ पे मैं भी एक्टिव रहता हूँ, दिन में आपको मिल जाऊँगा मैं अक्सर, कोई भी दिक्कत हो आप पूछ सकते हैं। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन टेन की तरफ। ये क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन दिख रहा है काफ़ी अच्छा सा क्वेश्चन है, करेंगे सॉल्व फटाफट। A invested rupees X in scheme, A क्या कर रहा है, एक्स रुपीज इन्वेस्ट कर रहा है किसी स्कीम में। छः महीने के बाद बी भी ज्वाइन कर लिया, चार हज़ार रुपये ज़्यादा लगाया किससे, ए से। एक साल के बाद क्या हुआ, जो रेशियो दिया गया है बी का और पूरे प्रॉफिट का वो है थ्री इस टू सेवन। तो आपसे पूछ रहा है एक्स का वैल्यू क्या होगा, हिंदी मैंने कर दिया इसका अनुवाद। ओके ओके है ना, हिंदी में अनुवाद कर मैंने कर दिया इसका। तो अब करेंगे सॉल्व, क्या करेंगे सॉल्व करके इसे सिंपल, एक ये रहा स्कीम ए, अच्छा ए स्कीम नहीं, ये पर्सन है कोई इन्वेस्ट कर रहा है, इसने किया एक्स रुपीज और छः महीने बाद इसने लगाया एक्स में चार हज़ार ज़्यादा। कितने महीने के लिए किया है, छः महीने बाद किया है। और यहाँ पे कहानी पूरे एक साल की है, यहाँ पे छः से करेंगे मल्टीप्लाई और इसे करेंगे बारह से मल्टीप्लाई। क्यों किए, बेसिकली मल्टीप्लाई नहीं किए, बेसिकली यहाँ पे लिखा गया है कि ए जो है वो पूरे साल भर करा इन्वेस्ट और बी जो है छः महीने कर रहा। यहाँ से अगर कैंसिल आउट करेंगे तो मेरे पास ये सिंपल रेशियो कैसा आ जाएगा, ये टू एक्स, अरे कुछ ऐसा आ जाएगा। यहाँ पे बी का रेशियो और पूरे प्रॉफिट का दिया है, अगर पूरे प्रॉफिट का सेवन है, बी का थ्री है, ए कितना हो जाएगा, ए का हो जाएगा सिंपल चार हो जाएगा, चार और तीन सात। तो यहाँ से लिखिए अगर ये कितना हो गया two x by x plus चार हज़ार, ए का कितना आया चार, बी का है तीन, ये टू से हो गया टू टाइम्स कैंसिल, ये कितना आ गया two x plus eight thousand equal to three x, x कितना आ गया सिंपल आपका आ गया आठ हज़ार, ऑप्शन नंबर बी।
बताओ, बताइए कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है ना? तो दस क्वेश्चन हो चुके हैं फटाफट से स्पीड में। कितना समय हुआ पता नहीं कितना समय हुआ, लेकिन दस क्वेश्चन हो गए। आगे बढ़ते हैं, अभी भी मेरे पास समय है, सॉल्व कर सकते हैं। ऑल राइट, आगे बढ़े। This one is next question, solve करें। देखिए सभी लोग, जितने भी लोग देखा करते हैं वीडियो को, सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व किया करें, ज़रूर से किया करें। आप चाहेंगे सिंपल आकर देखेंगे, this is not web series या फिर कोई मूवी शो नहीं है। आप देखेंगे आपको सब कुछ सीखने को मिल जाएगा। आप तो सॉल्व नहीं करेंगे खुद से तब तक आप नहीं सीख पाएंगे, इसीलिए हमेशा पेन पेपर लेके बैठा करें और क्वेश्चन को सॉल्व करें। हो सकता है आप मुझसे पहले कर लें, हो सकता है मेरे बाद करें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इससे पड़ता है आप कितना क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और कितना सीख पा रहे हैं, ठीक है। और सॉल्व करने के बाद आपकी इच्छा अगर है तो आप बिल्कुल चैट बॉक्स में लिख के बताया करें, ताकि मुझे भी पता चलता है कि ये लोग देखते हैं वीडियोज़ को रेगुलरली और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो अगर आप क्वेश्चन डाउट पूछेंगे तो ऑब्वियसली आपके डाउट्स जल्दी सॉल्व किए जाएंगे। ऑल राइट, सॉल्व करें फटाफट से। क्या है question? A boat travels in upstream, if the speed of boat in upstream is decreased by 40% then it is equal to the speed of current and speed of boat is still water is 240 km per hour, then find the upstream speed of the boat. Okay, यहाँ पे कह रहा है अगर स्पीड कम कर दिया जाए 40% से, कितना कम कर दिया जाए? अगर मान लो ये रहा होगा 10, ये हो गया 6, है ना, दस, 10 था, 10 से कितना हो गया, ये 6 हो गया। यहाँ पे हम कह सकते हैं ये 5 से 3 हो गया, ये 5 सात 5 से ये 3 हो गया, ठीक है। और एक चीज़ और कह रखा है क्या कि इसका जो स्टिल वाटर में स्पीड है वो इतना है, यानी कि सिंपल हम कह सकते हैं इसका 5 और 3 8 रहा होगा, 8 3 24 होता है, 3, और पूछा क्या हमसे, पूछा है अप स्ट्रीम स्पीड, यानी कि और कितना हो गया, और 5 से 15 150, इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। इस तरीके से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं आराम से, बिना किसी कैलकुलेशन के, बिना किसी बहुत ज़्यादा दिमाग लगाए। हाँ, दिमाग लगाना पड़ेगा ही, लेकिन होता है लिख लिख के कर रहे हैं, लंबा कर रहे हैं, समय लग रहा है, नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर में से कर पाएंगे। देखिए क्या दिया गया क्वेश्चन में, मैं ऐसे बता हिंदी में एक बार। A boat travels in upstream, एक बोट है जो कि अप स्ट्रीम में अप स्ट्रीम में तैरता है, जाता है, ट्रेवल करता है। अप स्ट्रीम मतलब क्या होता है, सिंपल, जब वाटर के अगेंस्ट जाते हैं, करंट के अगेंस्ट जाते हैं, मतलब अगर वाटर जा रही है इधर इस डायरेक्शन में, आप मूव कर रहे हैं इधर, इसका मतलब क्या हुआ, आपको वाटर जो है वो हमेशा अपोज करेगा, आपके जो मोशन है, आपका जो मोशन है उसको हमेशा रोकेगा। ऑब्वियसली है इसमें स्पीड आपका कम हो जाएगा, है ना। और डाउन स्ट्रीम क्या हुआ, सिंपल, इधर वाटर है, इधर ही आप भी जा रहे हैं, ठीक है। ऑब्वियस है क्या, इसमें आपको वाटर जो है सपोर्ट करेगा, आपको पुश करेगा, यानी कि आपके स्पीड को बढ़ाएगा। इसलिए इधर क्या होता है, अप डाउन स्ट्रीम में प्लस होता है, अप स्ट्रीम में क्या होता है, माइनस करते हैं हम लोग। ऑल राइट, क्लियर। यहाँ वही कहा गया कि एक बोट जो है वो अप स्ट्रीम में ट्रैवल कर रहा, if speed of boat in up stream is decrease, अब जब अप स्ट्रीम में बोट का स्पीड अगर डिक्रीज हो जाए फोर्टी परसेंट से, अगर फोर्टी परसेंट क्या होता है, सिंपल होता है ये four by four by ten, two by five होता है। तो अगर इसका स्पीड पहले फाइव था, अब कितना हो गया, ये थ्री हो गया। Then it is equal to speed of current, तब क्या होता है, ये करंट के स्पीड के बराबर आ जाता है, यानी कि ये क्या, ये किसका स्पीड हो गया, ये आपके वाटर का करंट का स्पीड हो गया, है ना। और ये फाइव क्या था, ये आपका अप स्ट्रीम था। अप स्ट्रीम क्या होता है, अप स्ट्रीम होता है बोट माइनस वाटर। तो यानी कि अगर वाटर का स्पीड थ्री है, बोट का स्पीड बोट माइनस वाटर का फाइव है, यानी कि बोट कितना हो जाएगा, फाइव प्लस थ्री एट हो जाएगा। और यही एट का वैल्यू आपको यहाँ पे दिया हुआ है, स्पीड ऑफ बोट इसलिए water is two forty kilometre per hour. तो एट को इक्वेट करेंगे इससे कितना आ जाएगा, थ्री टाइम्स, थर्टी टाइम्स, है ना। पूछा क्या, अप स्ट्रीम स्पीड का, अप स्ट्रीम कितना है, ये रहा आपका फाइव, यही है आपका अप स्ट्रीम, कंफ्यूज नहीं होना है, यही फाइव है, फाइव थ्री फिफ्टीन, वन फिफ्टी आंसर। बताओ कैसा लगा, अच्छा लगा, समझ में आया? आगे बढ़े फिर next question is here. A man invested rupees X and rupees 2x at 15% simple interest and at 8% compound interest compounded annually for 2 years respectively. Difference between the simple interest and compound interest received after 2 years is 820. Find the value of x. Nice question. करके बताएं इसका आंसर। यहाँ पे कह रहा है एक आदमी है जो कि x रुपीज इन्वेस्ट करता है 15% सिंपल इंटरेस्ट पे और 2x रुपीज इन्वेस्ट करता है 8% कंपाउंड इंटरेस्ट पे दो साल के लिए, दोनों चीज़। डिफरेंस बिटवीन सिंपल इंटरेस्ट और compound interest, compound interest simple interest के बीच का डिफरेंस जो है दो साल के बाद वो आठ सौ बीस रुपया है। आपसे पूछ रहा है कि जो x देख रहे हैं आप, इसी x का वैल्यू क्या होगा। ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए, आंसर बताएं।
अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं क्या यहाँ पे टू एक्स से फिफ्टीन परसेंट है दो साल के लिए कितना हो जाएगा सिंपल सो एक्स से फिफ्टीन परसेंट है दो साल के लिए तीस परसेंट हो जाएगा। हम कह सकते हैं थर्टी एक्स परसेंट कह सकते हैं। आठ परसेंट से दो साल है कंपाउंड कितना हो जाएगा एट है सिक्सटी फोर, आठ आठ सोलह, sixteen point six four percent, sixteen point six four percent. दोनों को माइनस करेंगे, ऑब्वियसली ये बड़ा आएगा, इसे प्लस से माइनस कर देते हैं, ठीक है, एक्स परसेंट। और यहाँ पे टू भी था तो हाँ ठीक है, पंद्रह सोलह था ना, ठीक है, यहाँ पे टू भी था ना, टू एक्स था, टू एक्स, ये रहा टू एक्स, लो ऐसे लिख दे रहे हैं, two x into two x यहाँ पे परसेंट, ठीक है, अब दिक्कत नहीं है कोई। इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है आठ सौ बीस, ठीक है, ये कितना हो जाएगा बत्तीस तैंतीस thirty three point two eight, thirty में से कितना आ जाएगा three point two eight x percent equal to eight twenty. तो एक्स कितना आ जाएगा आपका एट ट्वेंटी, परसेंट का सौ जाएगा ऊपर और नीचे आएगा थ्री पॉइंट टू एट आएगा। इसका भी अगर ये हटा दें यहाँ पे कितना आ जाएगा सिंपल हंड्रेड आ जाएगा, आ जाएगा। अगर इसे कैंसिल करने की कोशिश करें, फोर से कर ले कैंसिल, फोर एट जा फोर टू जा, फोर से टू टाइम्स, फोर से फाइव टाइम। अब कैंसिल किससे हुआ, हाँ फोर्टी वन से टू टाइम, फोर्टी वन से फाइव टाइम, टू से फिफ्टी टाइम, यानी कि ये पच्चीस हज़ार का आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हुआ? जब भी सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड सॉल्व करें तो हमेशा इंटरेस्ट के ऊपर, रेट के ऊपर काम करें, जरूरी नहीं कि पूरा पूरा फॉर्मूला काम कर रहे हैं। हाँ, this is also basic method, यहाँ पे मैंने कुछ ऐसा यूज नहीं किया, कोई ट्रिक मैंने यूज नहीं किया, ऐसा कुछ होता ही नहीं है। मैंने सिंपल क्या किया कि रेट के ऊपर ही सारा काम होता है, मैंने पूरे फॉर्मूला के साथ ही काम किया। कैसे किया मैंने, देखिए आप यहाँ पे P R T by hundred होता है ना सिंपल इंटरेस्ट यहाँ पे, तो यहाँ पे पी आर टी देखिए अगर आप, इसमें प्रिंसिपल क्या है एक्स है, एक्स लिखा मैंने, आर टी, आर टी को मैंने एक साथ लिख लिया, फिफ्टीन परसेंट दो साल के लिए तीस परसेंट एक बार में हो गया। परसेंट के लिए नीचे हंड्रेड लिखा मैं, परसेंट लिखा क्योंकि मुझे पता है कि जब भी, भी काम पड़ेगी परसेंट की तो हम लोग यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके काम कर लेंगे आराम से। और कंपाउंड इंटरेस्ट सक्सेसिव लेते हैं हमेशा, मैंने सिखाया भी है, नहीं देखा आपने देख सकते हैं बेसिक क्लास में, I think मिल जाएगा कहाँ आपको अर्थमेटिक सीरीज में, वहाँ चेक कर लें, ठीक है। Next is here question thirteen solve करें। Length of train A is four hundred metre and length of train B is x metre. Length train A का लेंथ है चार सौ मीटर, ट्रेन बी का लेंथ है एक्स मीटर ज़्यादा ट्रेन ए से, ठीक है। If speed of both train A and B, दोनों ट्रेन का स्पीड, ट्रेन ए का ट्रेन बी का स्पीड अगर दोनों बराबर है तो and they cross a pole in, और दोनों ट्रेन जो है ए टर्न करते हैं सोलह सेकंड में क्रॉस किसी पोल को, पोल को, पोल को ध्यान रखना, और बी करती है 24 सेकंड में पोल क्रॉस। तो पूछ रहा आपसे कि बी ट्रेन को 400 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने में कितना समय लगेगा। आंसर बताएं फटाफट। देखिए यहाँ पे है simple, length of train A is 400 metre, तो 400 मीटर इसका लेंथ है और ये कर रही है सिक्सटीन सेकेंड में किसी पोल को क्रॉस, यही ना। तो ये कितना आ जाएगा, फोर से four time twenty five, twenty five, एक मिनट, फोर हंड्रेड मीटर ट्रेन है, बी ट्रेन है एक्स मीटर ज़्यादा। देखो सिंपल, यहाँ पे एक ट्रेन ये रहा, एक ट्रेन ये रहा, इसका लेंथ अगर 400 है, इसका कितना हो जाएगा सिंपल 400 प्लस एक्स लिखा ना, ज़्यादा है ट्रेन ए से, ठीक है। If speed of both train is equal, दोनों ट्रेन का स्पीड बराबर, स्पीड कैसे निकलेगा, यहाँ पे दिया गया है कि दोनों ट्रेन जो है किसी पोल को क्रॉस करती है सिक्सटीन सेकंड में, ये करती है सिक्सटीन सेकंड में, इसका स्पीड क्या है, डिस्टेंस यानी कि लेंथ बाई इसका टाइम, इसका क्या ये रहा लेंथ और इसका टाइम, दोनों कैसा बराबर है, इक्वल है, इक्वल कर दिए। एट से टू टाइम, एट से थ्री टाइम, टू से टू हंड्रेड, ये हो गया सिक्स हंड्रेड, एक्स कितना आ गया सिंपल आपका आ गया टू हंड्रेड आ गया। पूछा क्या था आपसे, पूछा गया था आपसे बी ट्रेन 400 मीटर प्लेटफॉर्म को, बी ट्रेन ने कितना आ गया 400, 200, 600, 400 का प्लेटफॉर्म यानी कि 1000 मीटर को ये ट्रेवल करेगी इसके अपने स्पीड से। इसका स्पीड कितना है, यही सिंपल, ये रहा आपका 600 डिवाइड बाई 24, 24 जाएगा ऊपर, दो जीरो दो जीरो सिक्स से फोर टाइम यानी कि 40 metre per second, sorry time था ना 40 second, option number B correct. आया समझ में? इस तरीके से एक क्वेश्चन लिख सकते हैं आराम से और क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करें बताएं। कह रहा है क्या, A is forty percent less efficient than B, A जो है बी से फोर्टी परसेंट कम इफिशियंट है और बी जो है वो सेम काम को बीस परसेंट कम समय में कर लेता है सी के कंपैरिजन में, और ए और बी अगर साथ मिलके काम करेगा तो अस्सी परसेंट वर्क जो है बारह दिन में कंप्लीट हो जाता है। Then in how many, कितने दिनों में सिक्सटी परसेंट ऑफ वर्क जो है वो बी और सी साथ मिलके कंप्लीट कर लेगा। This is the अनुवाद of this question in Hindi. Solve करें, आंसर बताएं। हम्म, तो यहाँ पे दिया गया है, ये रहा ए ट्रेन, नहीं ट्रेन नहीं है, इंसान है कोई। ए जो है फोर्टी परसेंट लेस इफिशियंट है बी से, तो ये कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा थ्री, बी हो जाएगा फाइव आपका, ठीक है। और फिर कह रहा बी जो है, बी और सी के बारे में कह रहा सी को लगता है ट्वेंटी परसेंट कम समय। देखो ये इफिशियंसी है, अब यहाँ पे टाइम की बात कर रहा, कह रहा कि बी को Twenty percent less time than C, यानी अगर इसे लगता है फाइव, इसे लगेगा फोर लगेगा। ये टाइम है, इसका अगर कर देंगे रेसिप्रोकल, यानी कि ये हो जाएगा फाइव और ये हो जाएगा फोर, ये क्या हो गया बी सी का एफिशिएंसी हो गया, और ये फाइव फाइव बराबर है, इसका मतलब इसका भी हो जाएगा सिंपल फोर एफिशिएंसी। ऑलराइट, इसमें कोई दिक्कत नहीं, एफिशिएंसी मेरे पास आ चुकी है। अब कह रहा है ए और बी साथ में काम करते हैं, ये रहा ए, ये भी पाँच तीन आठ का एफिशिएंसी हो गया, ठीक है। ये काम करते हैं बारह दिनों में कितना काम करते हैं, ये करते हैं एट्टी परसेंट वर्क, एट्टी परसेंट वर्क आपका ये रहा सामने आपके है। पूछ रहे हैं how many days sixty percent of work can be completed by B and C. अब सिक्सटी ये तो ये तो एट्टी परसेंट वर्क का वैल्यू ये है, हमें चाहिए सिक्सटी परसेंट। क्या कर दें, अगर हम इसे टेन से कैंसिल कर दें कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिंपल एट से कैंसिल कर रहे हैं, ये सिंपल आ जाएगा टेन परसेंट। हमें चाहिए सिक्स का वैल्यू, ट्वेल्व सिक्स या सेवेंटी टू, यानी कि सिक्सटी परसेंट वैल्यू कितना आ गया, सेवेंटी टू आ गया। आ गया। हमसे क्या पूछा गया है, सिक्सटी परसेंट काम कौन करता है, बी और सी। बी सी कितना है, फाइव और फोर नाइन, नाइन से कर दो डिवाइड, नाइन एट या seventy two, option number D is सही आंसर। आया समझ में? इस तरीके से अप्रोच लेंगे, करेंगे, डेफिनेटली आपका समय बहुत सेव कर पाएंगे, एग्जाम में भी आपको दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, आया समझ में? आगे बढ़े, नेक्स्ट इज here, solve कर दें। एक और आता हुआ क्वेश्चन मेंसुरेशन चैप्टर का, क्या कह रहा है यहाँ पे, perimeter of rectangle is equal to the perimeter of square whose area is 400 centimetre square and length of rectangle is 40% more than the side of square, then find area of rectangle. Perimeter जो है किसी रेक्टेंगल का वो स्क्वायर के पेरीमीटर के बराबर है, जिसका आपको एरिया दिया गया है यहाँ पे चार सेंटीमीटर स्क्वायर, और लेंथ जो है वो रेक्टेंगल का 40% ज़्यादा है स्क्वायर से। तो आपसे पूछ रहा है एरिया क्या होगा। काफ़ी आसान क्वेश्चन है। अगर देखिए स्क्वायर का एरिया 400 है, इसका मतलब इसका साइड कितना होगा, सिंपल 20 होगा। पेरीमीटर कितना होगा इसका, 80 होगा। यही पेरीमीटर रेक्टेंगल का भी है, यानी कि ये भी 80 हो जाएगा। बोल रहा है कि लेंथ जो है वो कितना है, फोर्टी परसेंट ज़्यादा है स्क्वायर से, यानी कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट, अट्ठाईस हो गया। ब्रेथ कितना हो जाएगा, चालीस में से कर देंगे माइनस, ये सिंपल आ जाएगा बारह आ जाएगा। पूछा क्या आपसे, पूछा है एरिया निकालने के लिए, इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा, टू एट्टी और fifty six, two thirty six, option number D, three thirty six, not twenty six, three thirty six.
क्लियर नहीं समझ में आया? देखिए ये रहा आपका स्क्वायर, स्क्वायर का एरिया दिया है 400, साइड कितना होगा 20, कैसे पता, ए स्क्वायर इक्वल 400 होता है, ए मेरे पास आ गया 20 आ गया। अब इसका पेरीमीटर कितना हो जाएगा, कर देंगे 4 से मल्टीप्लाई, सिंपल हो जाएगा 80। और वही कह रहा है कि वही 80 कितना है, रेक्टेंगल का भी पेरीमीटर है। ऑल राइट, फिर रेक्टेंगल होता कितना है, ये होता है 2 इंटू एल प्लस बी होता है। ये अगर 80 है तो हम कह सकते हैं एल प्लस बी कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। और एल आपको कह रहा है कि इस 20 का 40% ज़्यादा है, इसका 28 हो गया। 28 अगर लेंथ हो गया, ब्रेथ कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा, हाँ आ जाएगा। एरिया पूछा, एरिया क्या होता है, area equal to length into breadth, हो गया बस सॉल्व। क्लियर, आगे बढ़े। Next is here, a shopkeeper has two articles, jeans and shirt, cost price of a jeans is 32.5% more than. अच्छा क्वेश्चन है, ये करके दिखा दे, इसमें कैलकुलेशन भी थोड़ा बहुत है। हम्म, हाँ कैलकुलेशन लगेगा आपको, कैलकुलेशन भी अच्छा खासा यहाँ पे लगेगा आपको, और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी आपके यूज आएंगे। सी पी एस पी सब दिख रहा है यहाँ पे, एम पी भी दिख रहा, ये रहा मार्क प्राइस भी दिख रहा। ट्राई करें करने की, बताएं मुझे। एक शॉपकीपर है जिसके, जिसके पास दो आर्टिकल्स हैं, एक का नाम जीन्स है, दूसरे का नाम शर्ट है। कॉस्ट प्राइस जीन्स का है वो 32.5% ज़्यादा किससे है, शर्ट के कॉस्ट प्राइस से। और कॉस्ट प्राइस जो जीन्स का है उसे अगर 30% से इंक्रीज कर दिया जाता है तो उससे यहाँ पे सोल्ड किया जाता है चार हज़ार एक सौ चौंतीस रुपये में 25% के प्रॉफिट पे। पूछ रहा है अगर शर्ट पे 15% की मार्कअप कर देंगे कॉस्ट प्राइस के ऊपर तो मार्कअप प्राइस कितना आएगा शर्ट का। ये रहा जीन्स, ये रहा शर्ट। अगर हम लोग शर्ट को ले यहाँ पे हंड्रेड एक्स, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिंपल एक सौ बत्तीस पॉइंट फाइव एक्स हो जाएगा। अब क्या रहा है कि इस एक सौ बत्तीस पॉइंट फाइव एक्स जो शर्ट जीन्स का कॉस्ट आया, इस पर तीस परसेंट प्राइस को इंक्रीज कर दिया गया। तो अगर हम देखें एक सौ बत्तीस पॉइंट फाइव पे अगर हम एक्स तो है ना, अरे एक्स कहाँ छूट गया, थर्टी परसेंट इंक्रीज कर कितना हो जाएगा, थर्टीन बाई टेन हो जाएगा होगा। और हम्म, फिर कह रहा कि पच्चीस परसेंट प्रॉफिट पे सेल करते हैं, यानी कि फाइव बाई फोर। प्राइस कितना आता है, अब आता है प्राइस का फोर वन थ्री फोर, ठीक है। अब कितना आता है, फोर वन थ्री फोर आता है।
अब आपको बोल रहा है कि यहाँ से आपको x निकालना होगा, द हंड्रेड एक्स निकालना होगा बेसिकली आपको। उसके बाद फिर यहाँ से आपको सॉल्व करके निकालना होगा कितना, आ, इस जीन्स का प्राइस फिफ्टीन परसेंट उस पर मार्कअप करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे अगर करें कैसे करते हैं, यहाँ पे सॉल्व करना पड़ेगा। थर्टीन से कैंसिल थर्टीन से हो जाएगा सिंपल, ये two three times two one time thirteen seven जा थर्टीन एट जा वन फोर, ठीक है। और कुछ यहाँ से कैंसिल होगा, यहाँ से अगर इसे हटा लें, यहाँ पे हंड्रेड लगा दें आराम चुपचाप से, और इसे कैंसिल करने की कोशिश करें, ट्वेंटी फाइव से हो जाएगा सिंपल ये फोर टाइम्स, ट्वेंटी फाइव से हो जाएगा ये फाइव टाइम्स, ट्वेंटी फाइव से थ्री टाइम्स, ठीक है। और ये हो जाएगा सिंपल इससे सिक्स टाइम्स हो गया। तो x मेरे पास कितना कितना आ गया यहाँ से देखें तो सिक्सटीन सिक्स जा ninety six by five, ninety six by five, ठीक है। अभी अभी सिंपल हम कहते हैं मेरे पास फाइव एक्स को नाइन्टी सिक्स आ गया, हमें चाहिए अल्टीमेट हंड्रेड एक्स चाहिए। इसे कल ट्वेंटी से मल्टीप्लाई, ट्वेंटी से कल मल्टीप्लाई, ये कितना आ गया मेरे पास हंड्रेड वैल्यू आ गया। हमें चाहिए इस पर फिफ्टीन परसेंट का मार्कअप और करना, यानी कि ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी। इसे करना इससे मतलब कितना आ जाएगा नाइन्टी सिक्स को ट्वेंटी से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा उन्नीस सौ बीस, और तीन से करें कितना आ जाएगा दो सौ अट्ठी, दो सौ अस्सी, दो सौ अट्ठासी आ जाएगा। कितना हो जाएगा बाईस सौ आठ, बाईस सौ, हाँ बाई बाईस सौ, हाँ आठ, आठ और, ठीक है। ये कितना आ गया two two zero eight, option number B. Ninety six two जा one nine two zero, two eighty, two eighty eight, हाँ ठीक है, बाईस सौ आठ आ गया, सही है। क्लियर है, सभी का सेम आ रहा, सभी का सेम आ रहा आंसर आ रहा है तो लाइक करें। लाइक क्यों नहीं करते हैं आप लोग, शेयर भी किया करें, वीडियो इन होने के बाद शेयर जरूर से किया करें, लोगों तक पहुंचाएं, उन्हें भी बताएं S B I P O crack कैसे की जाती है, तैयारी कैसे की जाती है, इस तरीके से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ईयर सॉल्व करें। क्या ये मिक्सचर लग रहा है, मिक्सचर बीकाजी का मिक्सचर, हल्दीराम का मिक्सचर नहीं है, ये पानी और दूध का मिक्सचर है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, in first mixture quantity of milk was six litre more than that of water, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल ये कह रहा है कि क्वांटिटी ऑफ मिल्क जो है वो छः ज़्यादा है पानी से। तो मतलब हम इस तरीके से लिखे, ये अगर मिल्क है, ये वाटर है, तो वाटर अगर मेरे पास अगर x है तो मिल्क कितना होगा, छः लीटर ज़्यादा है, x प्लस सिक्स है। All right, after adding eighty litre of second mixture, ये मिक्सचर नंबर वन है, यहाँ पे दूसरा मिक्सचर भी है, इसमें क्या रहा है, इसमें फोर्टी लीटर है, कितना है इसमें फोर्टी लीटर है, इसमें भी क्या क्या है, वही सेम चीज़ है, मिल्क और वाटर है। Having ratio of water to, देखो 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 यहाँ पे उल्टा कर दिया है, इसमें डरना मत, उल्टा तुम भी लिख लेना आराम से। तीन पाँच आठ, एट फाइव जा ट्वेंटी फाइव मिल्क और fifteen water, ठीक है। क्या किया गया, इसको फर्स्ट मिक्सचर में मिक्स, यानी इस वाले को इस वाले में मिला दिया गया। तो क्या होगा, पानी मिलेगा पानी के साथ, दूध मिलेगा दूध के साथ। यहाँ पे आ जाएगा सिंपल पच्चीस इसमें ऐड होगा, इसमें आपका पंद्रह ऐड हो जाएगा। रेशियो आपको दिया गया है फाइनल मिक्सचर में वाटर टू मिक्सचर, ध्यान देना है वाटर टू मिक्सचर है, ठीक है। तो वाटर लिखते हैं पहले हम लोग आराम से, एक्स प्लस पंद्रह डिवाइड बाई एक्स प्लस इकतीस इक्वल टू कितना है नाइन बाई थर्टीन, ठीक है। Thirteen x minus nine x कितना आ जाएगा four x, third fifteen thirteen या कितना हो जाएगा fifteen two two one ninety five और nine one nine, nine twenty seven, two hundred seventy nine और कितना आ जाएगा ये एट्टी फोर, कितना आया था ये, और ये आया था थर्टीन फोर यानी कि ट्वेंटी वन, एक्स कितना आ गया ट्वेंटी वन आ गया। पूछा क्या आपसे, पूछा गया है total quantity of water in the final mixture. Final mixture water कौन सा था, ये रहा, ये पूछ रहा इक्कीस पाँच छब्बीस दस छत्तीस, ऑप्शन नंबर सी सही है, क्लियर है, आया समझ में? क्लैरिटी से करेंगे किसी भी चीज़ों को, हमेशा क्लियर रहेगा, कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, क्वेश्चन क्लियर होगा हमेशा, और फिर अब माइंड भी क्लियर रहेगा, जिससे क्वेश्चन आप सॉल्व करें नेक्स्ट टाइम तो आप प्रॉपर अप्रोच ले पाएंगे क्वेश्चन की तरफ और सॉल्व कर पाएंगे। All right, next question is here, solve करें। क्या है ये, A and B started the business together with capital of rupees eight thousand. अच्छा, ये पार्टनरशिप का क्वेश्चन लग रहा है। कह रहा है कि ए और बी जो है ये स्टार्ट किया एक बिजनेस टुगेदर साथ साथ, इसमें कैपिटल इन्वेस्ट किया गया, ए ने किया आठ हज़ार रुपये, बी ने किया दस हज़ार रुपये respectively. A left the business पाँच महीने बाद बी ए ने छोड़ दिया, जबकि बी कंटिन्यू कर गया। ए को मिलता है बीस परसेंट प्रॉफिट किस बात का, बिजनेस को मैनेज करने के लिए, और रिमेनिंग प्रॉफिट जो होगा वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इनके प्रॉफिट के रेशियो में। एक साल के बाद ए को मिला पच्चीस हज़ार पच्चीस सौ रुपये बस। Then find total profit earn by A and B together. Total profit कितना होगा, ये ए का शेयर दिया गया, पूछ रहा है आपसे टोटल प्रॉफिट ए बी का मिला करके कितना होगा, बताइए कितना होगा, बताइए कितना होगा। आइए देखते हैं करके। ये रहा ए, ये रहा बी। ए ने लगाया आठ हज़ार रुपये बिजनेस में, बी ने लगाया दस हज़ार रुपये बिजनेस में, ठीक है। पाँच महीने तक ए रहा, फिर पाँच महीने बाद छोड़ के चला गया, बी कंटिन्यू कर गया, और यहाँ पे एक साल की बात कर रहा, यानी कि यहाँ पे करेंगे बारह से मल्टीप्लाई से, ए को मिलता है ट्वेंटी परसेंट, एक get twenty percent of profit, ठीक है। तो एक काम करते हैं, रेशियो पे निकालते हैं, तीन जीरो तीन जीरो उड़ाते हैं पूरा पूरा, फोर से टू टाइम, फोर से थ्री टाइम, फाइव से टू टाइम, टू से टू कैंसिल, तो वन इस टू थ्री का यहाँ पे रेशियो आ गया, ठीक है। यहाँ पे क्या आ गया, वन इस टू थ्री का रेशियो आ गया। एक साल के बाद एक के टोटल प्रॉफिट पच्चीस सौ। अब यहाँ पे कहानी अलग है, यहाँ पे बीस परसेंट मिलेगा इसको बिजनेस को मैनेज करने के लिए। आइए समझते हैं इसे कैसे कैसे मैनेज होगा। तो हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं प्रॉफिट जो है मान लेते हैं वो हंड्रेड एक्स है, ठीक है। इसमें से यहाँ पे प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट ऐसे किया गया है, यहाँ पे प्रॉफिट का बीस परसेंट जो है वो ए को जाएगा, यानी कि इसका बीस कितना होगा, बीस एक्स चला किसके पास, ये चला गया ए के पास, ठीक है। अब बचा कितना, बच गया यहाँ पे एटी एक्स। एटी एक्स कहाँ जाएगा, एटी एक्स जाएगा यहाँ पे दो लोगों के बीच में बढ़ेगा, ए और बी के बीच में बढ़ेगा। कैसे कैसे, इसके रेशियो में कितना कितना रेशियो है, रेशियो यहाँ पे है three is to one, one is to three का, थ्री वन फोर, फोर से टू टाइम्स, और ये हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी यहाँ भी आएगा, ट्वेंटी एक्स और सिक्सटी एक्स यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो ये हो गया सिंपल यहाँ पे फोर्टी एक्स, ये हो गया simple eighty sixty x. Ratio कितना आ गया, रेशियो आ गया टू इस टू थ्री का रेशियो आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है ए कितना मिला, ए का जो वैल्यू है टू और इस टू का वैल्यू यहाँ पच्चीस सौ, ठीक है। हमसे पूछा है ए बी टुगेदर, यानी कि थ्री प्लस टू फाइव का वैल्यू कितना होगा। एक मिनट, हमसे क्या पूछा है, हाँ हमसे पूछा है यहाँ पे फाइव का वैल्यू कितना होगा, तो पच्चीस सौ तो आ गया, पच्चीस सौ दो का वैल्यू है, पच्चीस सौ बाई दो कर देंगे और कर देंगे पाँच से मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा सिंपल बारह सौ पचास को करेंगे पाँच से कितना होगा, छः सौ पच्चीस पे एक जीरो, ऑप्शन नंबर डी। ये कौन से समझ में आया, कई बार क्वेश्चन पूछा आता है, प्रीलिम्स एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन आपके सामने है। मतलब ये क्वेश्चन की बिजनेस को मैनेज करने के लिए कुछ प्रॉफिट मिलता है, एक्स्ट्रा पैसा मिलता है, बीस परसेंट दस परसेंट या प्रॉफिट का one by fourth one by four ऐसे कुछ मिलता है। बाकी जो बच जाता है वो उसके रेशियो में, जिस रेशियो में इन्वेस्टमेंट था उसमें डिवाइड होता है। तो करने का तरीका बिल्कुल आसान सा है, यहाँ पे जैसे मैंने करके दिखाया आपको। प्रॉफिट को लिए सिंपल हंड्रेड एक्स मैंने लिया, बीस परसेंट था पहले मैंने ए को दे दिया, बच गया एटी एक्स, ये रहा एटी एक्स। इस एटी एक्स को मैंने क्या किया, इन दोनों के रेशियो में डिवाइड कर दिया। ए का आ गया ये पूरा जो उसका प्रॉफिट था मीन्स मैनेज करने के लिए, अब बाकी इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग बीस बीस चालीस एक्स, ये बी का आ गया, ये बी का है, बी का आ गया, इस तरीके रेशियो दोनों के बीच में आ गया। और कह रहा है कि ए को मिला है पच्चीस सौ, यानी कि दो का वैल्यू पच्चीस सौ है, पाँच से कितना हो जाएगा, सिंपल पाँच से कर देंगे मल्टीप्लाई, दो से बढ़ करके ये आ गया छः सौ पच्चीस, एक जीरो और आया समझ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, the salary of a man is rupees fifty thousand per month from which he spend twenty percent on rent. अच्छा, बीस परसेंट खर्च करता है ये रेंट पे, ठीक है। रिमेनिंग कितना हुआ इसके पास, अस्सी बच गया। अस्सी में से खर्च करता है बीस परसेंट और, यानी कि वन बाई सोलह खर्च करता है। कहाँ पे ये करता है दस परसेंट ना, दस परसेंट यानी कि आठ खर्च करता है ये बिल के ऊपर, बचा कितना इसके पास सेवेंटी टू। इसका खर्च करता है ये बीस परसेंट यानी कि वन बाई फाइव, कितना हो गया फाइव से one fourteen point four percent खर्च करता है कहाँ पे, ये करता है मिसलिनियस पे। फ्रॉम द रिमेनिंग अमाउंट, अभी कितना बचा इसके पास, ये हुआ sixty eight, sixty fifty eight, fifty seven point six. ये करता है, ये करता है his wife and rest to his mutual fund, wife को और म्यूचुअल फंड को देता है पाँच चार नौ के रेशियो में, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, नाइन सिक्स यानी six point six, six point four, fifty four, thirty six, fifty seven point six आया। मेरे कहाँ चला गया ये, फाइव फोर नाइन, नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर, हाँ सिक्स पॉइंट फोर आ गया। अब हाँ six point five six thirty, ये सिंपल आपका क्या बत्तीस आ गया ये, और फोर फोर या सिक्सटीन, ये आएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स। ये हो गया म्यूचुअल फंड का। पूछा क्या, find the amount spend on rent is how much more or less than amount invested mutual fund. Rent ये रहा, म्यूचुअल फंड ये रहा, कितना डिफरेंस है, फाइव पॉइंट सिक्स का डिफरेंस है, ये निकालना हमें, यानी कि आप भी याद आया ना, ये इतना परसेंट निकालना है। और यहाँ पे पचास हज़ार हमारे पास क्या था, हंड्रेड परसेंट था, यानी कि इसमें दो जीरो हटा दो, ये कितना हो गया सिंपल, इससे मल्टीप्लाई यहाँ कर देंगे आराम से, हो गया मेरे पास काम। इससे ये चला गया फाइव ट्वेंटी फाइव थर्टी, यानी कि तीन सौ अट्ठाईस सौ आंसर आया समझ में। ये क्वेश्चन पूछा जाता है हर बैंकिंग एग्जाम में, आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। इतना परसेंट बिल पे, इतना रेंट पे, उसका जो बच गया उसका बीस परसेंट ये कर दिया, उसका जो बच गया उसका पाँच परसेंट ये कर दिया। अंत में पूछेगा उसका रेंट का, उसका म्यूचुअल फंड का डिफरेंस इतना दिया गया है, बताओ प्रॉफिट कितना होगा। तो ये क्वेश्चन ऐसा होता है, आराम से करते हैं, फटाफट से हो जाएगा। मैंने मैं ऐसे ही करता हूँ, बाकी कोई मुझे पता नहीं बाकी चीज़ें, ऐसे आप भी ट्राई कर सकते हैं, करने की कोशिश करते हैं, आराम से आपका क्वेश्चन हो जाएगा solve. Next is here question twenty, probability बताएं फटाफट। कह रहा है एक बैग है जिसमें सात लाल, चार वाइट और सफ़ेद और तीन यहाँ पे हरा बॉल है। दूसरा बैग एक और है, इसमें पाँच लाल, छः पीला, तीन नीला बॉल है। ए बैग इज सेलेक्टेड, इसमें से एक बैग को सेलेक्ट किया गया रैंडमली, मतलब मनमाने तरीके से, और a ball drawn out of it, उसमें से एक बॉल को निकाल लिया गया। आपको बताना है find the probability that ball drawn is red.
अब जो बॉल ड्रॉ किया गया वो रेड हो, इसका प्रोबेबिलिटी क्या होगा, इसकी संभावना क्या होगी, फटाफट बताएं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सबसे पहले बात समझें, कोशिश कर, कोशिश को बात को समझें क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। यहाँ पे दो बैग है, मान लेते हैं ये रहा बैग वन, ये रहा मेरे पास बैग टू। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम पूछा जाता है और हर बार लोग गलती करते हैं, अधिकांश बच्चे गलती करते हैं, तो देख लें समझ लें। यहाँ पे दो बैग है, एक बैग ये, एक बैग ये, इसमें भी रेड बॉल है, इसमें भी वाइट बॉल है, इसमें भी ग्रीन बॉल है। रेड इसमें सेवन है और वाइट फोर है, ग्रीन थ्री है। इधर देखिए अगर इसमें फाइव रेड है, सिक्स येलो है, यहाँ पे रेड है और येलो भी है, और यहाँ पे ब्लू है, कोई फर्क नहीं पड़ता क्या है नहीं है। इसमें ब्लू कितने हैं, blue blue three blue, all right. अब करना क्या है, पहले यहाँ पे बैग को चूज करना है, क्वेश्चन में लिख भी दिया गया, नहीं भी लिखिए वैसे ही करेंगे हम लोग। पहले बैग को चूज करना है, फिर उसके बाद हमें एक बॉल निकालना है जो कि लाल होना चाहिए। ये पर्सन आप हैं, ये कौन है, ये आप हैं। आप गए इधर बॉल चूज करने के लिए। उससे पहले क्या करेंगे आप, सबसे पहला काम करेंगे, ये दो बैग है, इन दो बैग में से पहले किसी एक बैग को करेंगे सेलेक्ट, है ना। तो पहला काम क्या होगा, मैं पहला काम होगा बैग को सेलेक्ट करना। दो में से कोई एक करेंगे, तो आपने क्या किया, दो बैग में से एक बैग आपने चूज कर लिया। अब क्या करेंगे, अगर आपने बैग वन चूज किया था, यहाँ से निकालेंगे बॉल, वो कैसा हो, लाल होना चाहिए। तो रेड कितना है यहाँ पे, सेवन है, seven C one by seven four eleven और three sixteen, three fourteen by fourteen, ठीक है। अगर आपने बैग वन चूज किया तो ये आपका आया, हो सकता है आपने ये बैग चूज किया हो। अगर आपने बैग टू चूज किया था तो क्या होगा, यहाँ पे यहाँ पे फाइव रेड बॉल है, फाइव और six eleven three fourteen by fourteen. या तो आप ये चूज करेंगे या तो ये चूज करेंगे, बीच में क्या आएगा प्लस, और ये हो जाएगा पूरा इस तरीके से। Seven five twelve, twelve by fourteen, six by seven, यानी कि सिक्स और three by seven, option number B हो गया सॉल्व। ये आ गया थ्री बाई सेवन। आया समझ में? इस तरीके से प्रोबेबिलिटी को सॉल्व किया जाता है पूरे कॉन्सेप्ट के साथ। आपको मैंने समझा दिया, समझ में आया तो बताएं एक बार जरूर से कि समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी वन समझ में आता है तो वीडियो को लाइक किया करें और शेयर भी जरूर से किया करें। वीडियो के रीच को बढ़ाएं, लोगों तक पहुंचाएं, दैट्स योर ड्यूटी. ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, फिर से वही क्वेश्चन आ गया, करिए फटाफट।
यहाँ पे क्या रहा है, एक मैन है जिसका ट्वेंटी परसेंट मंथली इनकम जो हाउस रेंट में खर्चा हो जाता है, हो जाता हो जाता है, हो गया। रिमेनिंग कितना बच गया, इसके पास बच गया अस्सी बच गया। इसमें से बीस परसेंट फिर खर्चा कर दिया कहाँ, फूड पे, सोलह खर्चा कर दिया कहाँ पे, फूड पे, ठीक है। रिमेनिंग कितना बचा इसके पास, आ, कितना हो जाएगा, seventy, sixty four, sixty four. अब क्या करता है, ये स्पेंड करता है दो चीज़ पे, क्लॉथिंग पे और सेविंग पे, ठीक है, सेविंग करता है, खर्च नहीं सेविंग करता है। Seven nine sixteen, four sixty four, seven four twenty eight, nine four thirty six, हो गया काम। पूछ क्या रहा, difference between food and clothing is इतना। फूड कहाँ है, ये रहा फूड, क्लोथिंग कहाँ है, ये दोनों का डिफरेंस कितना है, बारह का डिफरेंस है, ये कितना है एक सौ आठ है, ट्वेल्व नाइन या नाइन्टी होता है, यानी कि नाइन्टी होता है ना, हाँ ये हो गया नाइन्टी। और पूछा आपसे कितना, नाइन मंथ का, nine eighty one hundred, eighty one hundred पे एक और जीरो थाउजेंड, ऑप्शन ये हो जाएगा। सिंपल बारह बराबर हो गया आपका एक हज़ार अस्सी, ट्वेल्व से हो जाएगा नाइन टाइम्स नाइन्टी, यानी कि हंड्रेड परसेंट कितना आ गया, हंड्रेड परसेंट वैल्यू आपका आ गया यहाँ पे नाइन्टी पे डबल जीरो। ये आपके एक महीने का आया है, पूछा नाइन महीने का, नौ से कर देंगे मल्टीप्लाई, नाइन नाइन एटी वन। पूरा क्वेश्चन पढ़ा करें एग्जाम में, यानी खुशी के मारे, यानी कि हाँ मेरे पास आ गया नाइन वैल्यू, बस फटाफट आंसर लगा देंगे नाइन थाउजेंड, हो जाएगा गलत ऑप्शन, हालांकि नहीं यहाँ पे रहेगा तो गलती हो जाएगी। पढ़ ले ध्यान से क्वेश्चन को, लिखा है नाइन मंथ के लिए, नाइन से मल्टीप्लाई करना भी जरूरी है। All right, next question, ratio of speed, फिर से आगे boat stream, ratio of speed of boat in still water to the speed of stream is eight is to five, ठीक है, ये बोट का है, ये वाटर का है। And time taken by the boat और D kilometre distance down stream and up stream, यहाँ पे कह रहा है कि समय जो लगता है डी किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में और अप स्ट्रीम जाने में बत्तीस घंटे का समय लगता है। आपको बताना है क्या टू डी डिस्टेंस को कवर करने में स्टिल वाटर में कितना समय लगेगा। सबसे पहले डी डिस्टेंस है, इसे क्या ये अप स्ट्रीम आठ पाँच तेरह, ठीक है तेरह एक्स, फिर डी डिस्टेंस वापस लौटा होगा आठ में से पाँच में तीन एक्स इक्वल टू समय लगा बत्तीस, इस एक्स को हटा के ऊपर फेंक देते हैं हम लोग यहाँ पे एक्स, ये कितना हो गया थर्टी नाइन हो गया, यानी कि डी कितना आ गया thirty two x into thirty nine by कितना आ जाएगा थर्टीन और थ्री सिक्सटीन, ये टू टाइम्स कैंसिल हुआ, कितना आ गया ये थर्टी नाइन टू ज़ा सेवेंटी एट, सेवेंटी एट एक्स D का वैल्यू आ गया। हमसे पूछा क्या है टू डी किलोमीटर को, यानी कि two into seventy eight x को कवर करेगा, कैसे कैसे करेगा स्टिल वाटर में, वाटर कितना है फाइव एक्स, कितना समय लगेगा, ये कितना आ जाएगा, टू टू सेवेंटी एट का डबल कितना होता है, अरे यार ये सेवेंटी एट का डबल कितना होता है, स्टिल वाटर में पूछा है, कुछ तो गड़बड़ हो गया। अच्छा मैंने फाइव क्यों लिया, स्टिल वाटर में पूछा ना कि बी लेंगे यहाँ पे ना, यहाँ पे एट आएगा, एट एक्स, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये रहा एट, टू से कैंसिल होगा, फोर टाइम्स कितना आ जाएगा, फोर थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का भी हाफ करना पड़ेगा, यानी कि nineteen point five option number C. तो यहाँ पे इस बात से डरे नहीं कि यहाँ पे जो एक्स एक्स है चलते जा रहा है, दो दो मिनट मेरे साथ चल रहा है, डरना नहीं है, अंत में वो अपने आप कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे आके यहाँ पे जो एक्स चलते आ रहा था ये एक्स है, ये एक्स है, यहाँ भी एक्स, डिस्टेंस भी एक्स के टर्म में आ रहा, कोई बात नहीं। फिर से आपको डिस्टेंस को ही काम करना है, तो डिस्टेंस और स्पीड में जो भी आएगा वो कैंसिल हो जाएगा और फिर आपके पास मिल जाएगा एक वैल्यू। क्लियर है? समय काफ़ी हो चुका है, कोई बात नहीं, करते हैं सॉल्व जितना हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन here solve करें। समय कम होने के कारण हो सकता है मुझे, मैं आई थिंक फिफ्टी क्वेश्चन पूरा सॉल्व नहीं कर पाऊँ, लेकिन जितना करेंगे अच्छे से करेंगे, बिल्कुल हर हर एक चीज़ को सीखते हुए करेंगे, ठीक है। सॉल्व करें। यहाँ पे कह रहा है कि length of train A is again, ये स्पीड डिस्टेंस टाइम में क्वेश्चन लगता हुआ, ट्रेन when का लग रहा है, पोल वोल का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, train of length A is two hundred metre दे दिया, length of train B is L ये भी दे दिया, and train A and train B cross a pole in आठ सेकंड छब्बीस सेकंड क्रॉस भी कर लेता है, ये भी आपको दे दिया। यानी कि सिंपल आप कह सकते हैं ट्रेन ए का जो स्पीड आएगा वो कितना आएगा, ये दो सौ बाई आठ यानी कि पच्चीस मीटर पर सेकेंड, कितना आ गया पच्चीस मीटर पर सेकेंड, ये आ गया ट्रेन ए का स्पीड। आगे कहता है find the time taken by the train A to cross this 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 this. कह रहा है कि find time taken by train A to cross train B. Train A को ट्रेन बी को क्रॉस करने में जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में रन कर रहे होंगे तो कितना समय लगेगा, और यहाँ पे स्पीड का रेशियो दिया हुआ है दोनों ट्रेन का, यानी कि स्पीड ऑफ ट्रेन बी भी निकल जाएगा फिर तो फोर से फाइव से five time twenty, twenty metre per second speed train B का भी आ गया। दो सौ मीटर, सॉरी हाँ दो सौ मीटर ट्रेन ए का लेंथ, ट्रेन बी का लेंथ एल, दोनों चलता है कैसे कैसे, ऐसे ऐसे, कैसे कैसे, ऐसे ही चलता है। और यहाँ पे एक और चीज़ दिया हुआ है, एक और चीज़ दिया हुआ है length of ट्रेन जो है बी का वो इतना है और ये क्रॉस करता है 26 सेकेंड में, स्पीड इसका है 20, यानी कि लेंथ कितना आ गया ट्रेन बी का, ये आ गया 26 का डबल 52, 520। यहाँ लिख देंगे हम लोग सिंपल 520। समझ में आ रहा ना, दोनों का लेंथ यहाँ पे हम ऐड कर लिए और यहाँ पे 520 लिख दिए, मतलब ऐड कर दिए। अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ से ये निकालेंगे, दोनों को अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल करवाना है, यानी कि दोनों के स्पीड को यहाँ पे कर देंगे सम, कितना आ जाएगा 20 20 40 और 45, 5 6 7 720 बाई 45। अच्छा है, 9 से हो जाएगा ये 5 टाइम, 9 से 80, 16 आ जाएगा आपका सही आंसर। 16 सेकंड में जो भी काम करना था वो हो गया यहाँ पे, करेक्ट। समझ में आ रहा है ना? हम्म, बताया करें, समझ में आता है तो। इस तरीके से करेंगे आप आराम से, पढ़ना है क्वेश्चन को, समझना है और फिर करते आना है। जैसे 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 आपको एक क्वेश्चन मिलते जा रहा है क्लैरिटी के साथ, स्पीड ए का निकालिए, बी का निकालिए, लेंथ जो बचा हुआ था सेकंड ट्रेन का वो भी निकाल लिए। अब करना क्या था, दोनों का लेंथ को सम करना था, स्पीड से डिवाइड करना था, दोनों के सम के स्पीड से। क्यों लिखा था अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा, एक इधर जा रहा दूसरा इधर आ रहा, तो क्या होगा, दोनों का रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा यहाँ पे सिंपल, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 सॉल्व करें। फिर से आ गया ये शॉप शॉपकीपर वाला क्वेश्चन, प्रॉफिट लॉस का अच्छा क्वेश्चन सॉल्व करें। A shopkeeper markup a article A sixty percent above the cost price. एक शॉपकीपर है जो कि अपने आर्टिकल को 60% ज़्यादा मार्क करता है कॉस्ट प्राइस से और उसको सोल्ड करता है 25% डिस्काउंट पे। After made profit made by shopkeeper on article A जितना ए पे कितना प्रॉफिट है वो आपको दिया हुआ है, इतना रुपया है। Cost price of article is forty percent more than that of article A. अब आर्टिकल बी का जो कॉस्ट प्राइस है वो ए से 4% ज़्यादा है। प्रॉफिट बताना है आपको, प्रॉफिट दोनों पे सेम है और बताना है कि सेलिंग प्राइस बी का क्या होगा। देखो इस तरीके से ये रहा ए, ये रहा इसका सीपी, मान लेते हैं ये सीपी क्या है इसका हंड्रेड एक्स है। ये रहा आर्टिकल बी, इस और आर्टिकल ए का क्या दिया है twenty five percent sixty percent above mark कर दिया। तो मान लेते हैं इसका मार्कअप प्राइस जो है यानी कि मार्क प्राइस जो है ट्वेंटी सिक्सटी परसेंट एबव है, यानी कितना हो जाएगा वन सिक्सटी एक्स। ये हो गया simple one sixty X. S P कितना यहाँ पे कह रहा है कि 25% का डिस्काउंट दे दिया, यानी कितना 80 40 120 हो गया इसका सिंपल सेलिंग प्राइस। और यहाँ पे एक और चीज़ दिया गया है, इन दोनों का डिफरेंस जो है 100 और 120 का, 20 का difference twenty x equal to वो यहाँ पे आपको दे दिया गया 475। ठीक है, आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है cost price of article B निकालना है, यानी कि कॉस्ट प्राइस अल्टीमेटली आपको निकालना होगा ए का, तभी इस पर फोर्टी परसेंट एबव कर पाएंगे। यानी कि आपको निकालना हंड्रेड का वैल्यू, इसे कर देंगे फाइव से मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिंपल फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव five seven thirty five seven two three two three seven five आपका आ जाएगा cost price of A. All right, इसका करेंगे फोर्टी परसेंट मोर तो मिल जाएगा हमें cost price of article B, ठीक है। इसका करेंगे फोर्टी परसेंट मोर, ये नहीं करना, हाँ फोर्टी परसेंट मोर करेंगे। If the cost price of article B is 40% more than the that of article A and profit of, हाँ इसका 40% मोर करना होगा तो कितना आ जाएगा टू थ्री सेवन फाइव का सेवन बाई फाइव, फाइव से हो जाएगा ये four hundred seventy five times four hundred seventy five और ये सेवन था ना, seven twenty eight third three three two five आ जाएगा सिंपल। ये किसका आ गया, ये आ गया कॉस्ट प्राइस ऑफ बी का। अब क्या रहा है कि प्रॉफिट जो दोनों पे सेम है, यानी कि प्रॉफिट कितने का था, चार सौ पचहत्तर रुपये का प्रॉफिट था, यानी कि एसपी जो आएगा इसका कितना आ जाएगा पचहत्तर, यानी कि चौंतीस सौ अड़तीस सौ। Then the selling price of article B, यही पूछा हमसे, अड़तीस सौ आ गया, option number D is the सही आंसर, करेक्ट। पच्चीस क्वेश्चन करेंगे, बाकी क्वेश्चन बाद में करेंगे, काफ़ी टाइम हो चुका है, ठीक है। तो ये था आपके सामने आखिरी क्वेश्चन आज का, फटाफट से करें इस क्वेश्चन को सॉल्व। time and work का अच्छा क्वेश्चन दिख रहा है मुझे, वुमेन भी है मैन भी है, करते फटाफट से। और वीडियो एंड होने के बाद कमेंट जरूर से कीजिएगा। बाकी पच्चीस क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट सेशन में कराऊंगा मैं, क्योंकि यहाँ पे टाइम की लिमिटेशन मेरे पास है, बाकी बहुत सारे काम मुझे करने के लिए। आ, थोड़ा सा बिजी बिजी चल रहा है अभी शेड्यूल कुछ, तो बाकी क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन जो है आपको नेक्स्ट सेशन में कल आपको वो सारे के सारे मिल जाएंगे, ठीक है। तो कमेंट करके बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा आपको, समझ में आए कि नहीं आए, डाउट अगर होंगे वो ये पूछ सकते हैं, और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन सॉल्व करें फटाफट। पच्चीस नंबर क्या दिया गया, sixteen men and fourteen women can complete a piece of work in days. सोलह वुमेन और फोर्टीन मेन जो है ये कंप्लीट करते हैं तीस दिन में किसी काम को। ये रहा सिक्सटीन मेन प्लस फोर्टीन वुमेन किसी काम को थर्टी डेज में कंप्लीट करते हैं। क्या आ गया, टोटल वर्क में पास आ गया। ये फोर मेन ज्वाइन देम, चार मेन और यहाँ ज्वाइन कर लिए, क्या हो गया, चार मेन यहाँ पे और ज्वाइन कर लिए, सिक्सटीन थे, अब कितने हो गए, अब हो गए यहाँ पे ट्वेंटी मेन हो गए, ठीक है। एंड यानी कि फोर्टीन वुमेन पहले से थी यहाँ पे, फोर्टीन तो रह ही जाएंगे यहाँ पे, fourteen women. They then they could finish the eighty percent of same work in twenty day. अब ये एट्टी परसेंट वर्क को बीस दिन में कंप्लीट करते हैं। वर्क कहाँ लिखते हैं नीचे, एटी परसेंट रेसिप्रोकल होता है ना। Then find the time taken by forty two women. अब यहाँ से करना क्या होगा, हमें पहले यहाँ से सॉल्व करके निकालना होगा। ये हंड्रेड परसेंट वर्क था, ये एटी परसेंट वर्क है। अब यहाँ से करना क्या होगा, हमें निकालना होगा, रेशियो लेना पड़ेगा, मतलब हमें कंपेयर करनी चाहिए ना, कितने मेन इक्वल कितने वुमेन होंगे, ये काम करना पड़ेगा। तो कर लेते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल, परसेंट से परसेंट कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, और कुछ कैंसिल वैंसिल होगा क्या, हो तो जाएगा, टू से ये हो जाएगा फोर टाइम्स कैंसिल, और कुछ ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा फाइव, ये टू से हो जाएगा सिंपल दस, ये हो जाएगा सिंपल सेवन, है ना। और कुछ, और कुछ हो रहा है क्या, सिक्स थ्री जा फोर्टी एट मेन प्लस फोर्टीन थ्री जा forty two women equal to fifty men और थर्टी फाइव वोमेन। यहाँ से आ गया two men equal to seven women. All right, हमसे पूछा है फोर्टी टू वोमेन जो है टू टाइम्स ऑफ वर्क को कितने दिन में कंप्लीट करेगी। ये रही forty two women, dash day में करेगी और डी डेज में करेगी, मतलब ट्वाइस वर्क है, ट्वाइस यहाँ लिख दिया वर्क को नीचे में आराम से। इधर लिखना होगा क्या हमें, कोई भी टोटल वर्क, इसे इसे कुछ भी लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे इसे लिख लेते हैं, आसान है। Sixteen M plus fourteen W into thirty. All right, अब यहाँ पे वोमेन टर्म में लिखा गया, इससे भी कर लेंगे वोमेन टर्म में, यानी कि एम को अगर हटाएं यहाँ से कितना आ जाएगा, m equal to seven by two, यानी कि ये हो गया simple seven by two women, यानी कि एट सेवन या फिफ्टी सिक्स और फोर सिक्सटी टेन सेवेंटी, यानी कि seventy women into thirty equal to मेरे पास आ गया forty two women D by two. Women से वोमेन कैंसिल, सेवन से ये टेन टाइम्स, सेवन से सिक्स टाइम, टू से थ्री टाइम, और डी इक्वल टू मेरे पास कितना आ गया, ये थर्टी है ना, ये ये आ गया सिंपल टेन, टेन जा हंड्रेड, तो हंड्रेड हो गया ऑप्शन नंबर ई सही आंसर। आया समझ में? सभी का आंसर आया सेम, हंड्रेड आ रहा। अच्छा क्वेश्चन था, सारे क्वेश्चन का लेवल आपको अच्छे लगे होंगे, लगा हुआ कि हाँ आप SBI PO के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए, पिछले पाँच साल के क्वेश्चन हैं सारे के सारे, और पच्चीस क्वेश्चन और है मेरे पास, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन और हैं, उसे सॉल्व कल करेंगे। और अगर किसी भी क्वेश्चन को डाउट हो, इन सभी क्वेश्चन में किसी भी क्वेश्चन में थोड़ा भी डाउट हो आपको, तो भी आप सिंपल कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ज़रूर से पूछ सकते हैं आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अपने फीडबैक जरूर दीजिएगा सेशन का। बाकी पच्चीस क्वेश्चन आपको कल मिल जाएंगे, पूरे के पूरे पच्चीस क्वेश्चन और। और सेशन कैसा लगा बताइएगा ज़रूर से, शेयर ज़रूर से कीजिएगा, ठीक है। और ये कुछ पेज चैनल पर अवेलेबल है, इससे आप देख सकते हैं, ये स्ट्रैटेजी वीडियो है और बाकी चीज़ें यहाँ पे कैसे डी आई मैंने करवाई थी, बाकी और सेशन हैं प्री मेंस एंड बाकी चीज़ें हैं, इसे आप देख सकते हैं। So thank you for watching this video, keep smiling always. Channel subscribe जरूर से कीजिए, नहीं किए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you.